यूनिट छः, हरियाणा राजनीतिक परिदृश्य। पृष्ठ संख्या एक सौ छियानवे। ये पृष्ठ खाली है। पृष्ठ संख्या एक सौ सतानवे। पाठ बीस, प्रशासनिक संरचना। भारत की स्वतंत्रता 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के समय हरियाणा पंजाब का ही एक भाग था। सक्रिय आंदोलन और विभिन्न आयोगों की लंबी कार्यवाही के पश्चात वर्ष 1966 में हरियाणा को पंजाब से अलग कर एक नए राज्य का गठन किया गया। 1 नवंबर 1966 को हरियाणा भारत के सत्रहवें राज्य के रूप में अस्तित्व में आया। विधायिका एवं कार्यपालिका। वर्ष 1950 में अल्बर्ट मेयर द्वारा निर्मित प्लान तथा वर्ष उन्नीस सौ बावन में प्रसिद्ध फ्रांसीसी वास्तुशिल्पकार लेफ्टिनेंट कोर्वुजियर द्वारा निर्मित चंडीगढ़, हरियाणा और पंजाब दोनों राज्यों की संयुक्त राजधानी है। पंजाब के विभाजन होने पर दोनों राज्य चंडीगढ़ को चाहते थे, अतः विवाद को समाप्त करने के लिए इसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। हरियाणा में एक सदनीय व्यवस्थापिका है, विधान परिषद का अस्तित्व नहीं है। राज्य में विधानसभा तथा राज्यपाल से मिलकर विधायिका का गठन होता है। चंडीगढ़ स्थित उच्च न्यायालय हरियाणा, पंजाब तथा केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का संयुक्त उच्च न्यायालय है। हरियाणा के राज्यपाल को नियुक्ति के पश्चात चंडीगढ़ उच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश द्वारा पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई जाती है। मंत्री परिषद को परामर्श और कार्यालयी सहायता देने के लिए चंडीगढ़ में राज्य का सचिवालय है। शासन का कार्य हिंदी भाषा एवं देवनागरी लिपि में तथा अंग्रेजी भाषा में किया जाता है। हरियाणा विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या इक्यानवे है, जिसमें नब्बे निर्वाचित तथा एक मनोनीत सदस्य शामिल है। नब्बे विधानसभा क्षेत्रों में से सत्रह क्षेत्र अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए आरक्षित है। पृष्ठ संख्या एक सौ अठानवे। हरियाणा के राज्यपाल श्री धर्मवीर, कार्यकाल एक ग्यारह उन्नीस सौ छियासठ से इकतीस तीन उन्नीस सौ सड़सठ। श्री बी एन चक्रवर्ती, कार्यकाल पंद्रह नौ उन्नीस सौ सड़सठ से छब्बीस तीन उन्नीस सौ छिहत्तर। श्री आर एस नरूला, कार्यकाल सत्ताईस तीन उन्नीस सौ छिहत्तर से तीन आठ उन्नीस सौ छिहत्तर। श्री जय सुखलाल, कार्यकाल चौदह आठ उन्नीस सौ छिहत्तर से तेईस नौ उन्नीस सौ सतहत्तर। श्री हरचरण सिंह बराड़, कार्यकाल चौबीस नौ उन्नीस सौ सतहत्तर से नौ बारह उन्नीस सौ उन्यासी। श्री एस एस सांधवलिया, कार्यकाल नौ बारह उन्नीस सौ उन्यासी से सत्ताईस दो उन्नीस सौ अस्सी। श्री जी पी तपासे, कार्यकाल अट्ठाईस दो उन्नीस सौ अस्सी से तेरह छः उन्नीस सौ चौरासी। Shri S M H Barni, कार्यकाल चौदह छः उन्नीस सौ चौरासी से इक्कीस दो उन्नीस सौ अठासी। श्री एच ए बरार, कार्यकाल बाईस दो उन्नीस सौ अठासी से छः दो उन्नीस सौ नब्बे, श्री धनिक लाल मंडल सात दो उन्नीस सौ नब्बे से तेरह छः उन्नीस सौ पचानवे, श्री महावीर प्रसाद कार्यकाल चौदह छः उन्नीस सौ पचानवे से तेरह छः दो हज़ार, श्री बाबू परमानंद कार्यकाल चौदह छः दो हज़ार से सात सात दो हज़ार चार, श्री ए आर किदवई कार्यकाल सात सात दो हज़ार चार से सत्ताईस सात दो हज़ार नौ, श्री जगन्नाथ पहाड़िया कार्यकाल सत्ताईस सात दो हज़ार नौ से छब्बीस सात दो हज़ार चौदह, श्री कप्तान सिंह सोलंकी कार्यकाल सत्ताईस सात दो हज़ार चौदह से वर्तमान तक। बीस जनवरी 2016 के अनुसार। हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री भगवत दयाल शर्मा कार्यकाल एक ग्यारह उन्नीस सौ छियासठ से तेईस तीन उन्नीस सौ सड़सठ, श्री राव वीरेंद्र सिंह कार्यकाल चौबीस तीन उन्नीस सौ सड़सठ से बीस ग्यारह उन्नीस सौ सड़सठ, राष्ट्रपति शासन कार्यकाल बीस ग्यारह उन्नीस सौ सड़सठ से इक्कीस पाँच उन्नीस सौ अड़सठ, श्री बंसीलाल कार्यकाल इकतीस पाँच उन्नीस सौ अड़सठ से तीस ग्यारह उन्नीस सौ पचहत्तर, श्री बनारसी दास गुप्त कार्यकाल एक बारह उन्नीस सौ पचहत्तर से तीस चार उन्नीस सौ सतहत्तर, राष्ट्रपति शासन तीस चार उन्नीस सौ सतहत्तर से बीस छः उन्नीस सौ सतहत्तर, श्री देवीलाल कार्यकाल इक्कीस छः उन्नीस सौ सतहत्तर से अट्ठाईस छः उन्नीस सौ उन्यासी, श्री भजन लाल कार्यकाल अट्ठाईस छः उन्नीस सौ उन्यासी से तेईस पाँच उन्नीस सौ बयासी, श्री भजन लाल कार्यकाल तेईस पाँच उन्नीस सौ बयासी से पाँच छः उन्नीस सौ छियासी, श्री बंसीलाल कार्यकाल पाँच छः उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस छः उन्नीस सौ सतासी, श्री देवीलाल बीस छः उन्नीस सौ सतासी से एक बारह उन्नीस सौ नवासी, श्री ओम प्रकाश चौटाला कार्यकाल दो बारह उन्नीस सौ नवासी से बाईस पाँच उन्नीस सौ नब्बे, श्री बनारसी दास गुप्त कार्यकाल तेईस पाँच उन्नीस सौ नब्बे से ग्यारह सात उन्नीस सौ नब्बे, श्री ओम प्रकाश चौटाला कार्यकाल बारह सात उन्नीस सौ नब्बे से सत्रह सात उन्नीस सौ नब्बे, श्री हुकम सिंह कार्यकाल सत्रह सात उन्नीस सौ नब्बे से बाईस तीन उन्नीस सौ इक्यानवे, श्री ओम प्रकाश चौटाला कार्यकाल तेईस तीन उन्नीस सौ इक्यानवे से छः चार उन्नीस सौ इक्यानवे, राष्ट्रपति शासन पाँच चार उन्नीस सौ इक्यानवे से बाईस छः उन्नीस सौ इक्यानवे, श्री भजन लाल कार्यकाल तेईस छः उन्नीस सौ इक्यानवे से दस पाँच उन्नीस सौ छियानवे, श्री बंसीलाल कार्यकाल ग्यारह पाँच उन्नीस सौ छियानवे से चौबीस छः उन्नीस सौ निन्यानवे, श्री ओम प्रकाश चौटाला कार्यकाल चौबीस छः उन्नीस सौ निन्यानवे से एक तीन दो हज़ार, श्री ओम प्रकाश चौटाला कार्यकाल दो तीन दो हज़ार से चार तीन दो हज़ार पाँच, श्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा कार्यकाल पाँच तीन दो हज़ार पाँच से चौबीस दस दो हज़ार नौ, श्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा पच्चीस दस दो हज़ार नौ से पच्चीस दस दो हज़ार चौदह, श्री मनोहर लाल खट्टर कार्यकाल छब्बीस दस दो हज़ार चौदह से वर्तमान तक। 12 जनवरी 2016 के अनुसार। पृष्ठ संख्या एक सौ निन्यानवे। हरियाणा के विधानसभा अध्यक्ष। शन्नो देवी किसी भी प्रांत की प्रथम महिला, कार्यकाल छः बारह उन्नीस सौ छियासठ से सात तीन उन्नीस सौ सड़सठ। राव वीरेंद्र सिंह, कार्यकाल सात तीन उन्नीस सौ सड़सठ से तेईस तीन उन्नीस सौ सड़सठ। श्री चंद, कार्यकाल तीस तीन उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सात उन्नीस सौ सड़सठ। मनफूल सिंह, कार्यकाल बीस सात उन्नीस सौ सड़सठ से इक्कीस ग्यारह उन्नीस सौ सड़सठ। रण रण सिंह, कार्यकाल पंद्रह सात उन्नीस सौ अड़सठ से तीस चार उन्नीस सौ बहत्तर। बनारसी दास गुप्ता, कार्यकाल तीन चार उन्नीस सौ बहत्तर से पंद्रह ग्यारह उन्नीस सौ तिहत्तर। स्वरूप सिंह, कार्यकाल सोलह ग्यारह उन्नीस सौ तिहत्तर से चार चार उन्नीस सौ सतहत्तर। रण सिंह, कार्यकाल चार सात उन्नीस सौ सतहत्तर से आठ पाँच उन्नीस सौ अठहत्तर। कर्नल राम सिंह, कार्यकाल नौ पाँच उन्नीस सौ अठहत्तर से चौबीस छः उन्नीस सौ बयासी। सरदार तारा सिंह, कार्यकाल चौबीस छः उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सात उन्नीस सौ सतासी। हरमहेंद्र सिंह चड्डा, कार्यकाल नौ सात उन्नीस सौ सतासी से नौ सात उन्नीस सौ इक्यानवे। ईश्वर सिंह, कार्यकाल नौ सात उन्नीस सौ इक्यानवे से बाईस पाँच उन्नीस सौ छियानवे। छतर सिंह चौहान, कार्यकाल बाईस पाँच उन्नीस सौ छियानवे से सत्ताईस सात उन्नीस सौ निन्यानवे। अशोक कुमार अरोड़ा, कार्यकाल अट्ठाईस सात उन्नीस सौ निन्यानवे से एक तीन दो हज़ार। सतवीर सिंह कादियान, कार्यकाल नौ तीन दो हज़ार से बीस तीन दो हज़ार पाँच। हरमहेंद्र सिंह चड्डा, कार्यकाल इक्कीस तीन दो हज़ार पाँच से बारह एक दो हज़ार छः। डॉक्टर रघुबीर सिंह कादियान, कार्यकाल तेरह एक दो हज़ार छः से सत्ताईस दस दो हज़ार नौ। हरमहेंद्र सिंह चड्डा, कार्यकाल अट्ठाईस दस दो हज़ार नौ से तीन तीन दो हज़ार ग्यारह। कुलदीप शर्मा, कार्यकाल चार तीन दो हज़ार ग्यारह से दो नौ दो हज़ार चौदह। श्री कंवर पाल सिंह, कार्यकाल तीन नौ दो हज़ार चौदह से वर्तमान तक, बारह जनवरी 2016 के अनुसार। यदि राज्यपाल को ये समाधान हो जाए कि आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिला है तो वो इस समुदाय के लिए एक प्रतिनिधि नियुक्त यानी कि मनोनीत कर सकता है। संसद में प्रतिनिधित्व। हरियाणा से लोकसभा के लिए 10 प्रतिनिधि चुने जाते हैं। इनमें से दो क्षेत्र अंबाला और सिरसा अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित हैं। लोकसभा क्षेत्रों का ये परिसीमन वर्ष 1971 की जनगणना के आधार पर किया गया है। भारत सरकार की नई जनगणना नीति 2000 के अनुसार लोकसभा क्षेत्रों का पुनः परिसीमन वर्ष 2021 की जनगणना के आधार पर वर्ष 2026 में किया जाएगा। संसद के उच्च सदन, द्वितीय सदन अर्थात राज्यसभा के लिए हरियाणा से पाँच सदस्य चुने जाते हैं।
लोकसभा क्षेत्र का नाम अंबाला, प्रस्थिति कोष्ठक में आरक्षित एवं सामान्य, आरक्षित अनुसूचित जाति। लोकसभा क्षेत्र का नाम भिवानी, प्रस्थिति सामान्य। लोकसभा क्षेत्र का नाम फरीदाबाद, प्रस्थिति सामान्य। लोकसभा क्षेत्र का नाम हिसार, प्रस्थिति सामान्य। लोकसभा क्षेत्र का नाम करनाल, प्रस्थिति सामान्य। लोकसभा क्षेत्र का नाम कुरुक्षेत्र, प्रस्थिति सामान्य। लोकसभा क्षेत्र का नाम महेंद्रगढ़, प्रस्थिति सामान्य। लोकसभा क्षेत्र का नाम रोहतक, प्रस्थिति सामान्य। लोकसभा क्षेत्र का नाम सिरसा, प्रस्थिति आरक्षित अनुसूचित जाति। लोकसभा क्षेत्र का नाम सोनीपत, प्रस्थिति सामान्य। पृष्ठ संख्या 200। न्यायपालिका। हरियाणा का उच्च न्यायालय चंडीगढ़ में है। ये हरियाणा, पंजाब तथा केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का संयुक्त उच्च न्यायालय है। उच्च न्यायालय के नीचे प्रत्येक जिले में दो प्रकार के न्यायालय स्थापित हैं, दीवानी और फौजदारी न्यायालय। इन न्यायालयों के लिए जिला न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीश नियुक्त किए जाते हैं। भू राजस्व संबंधी मामले जिले के उपायुक्त व उपमंडल अधिकारी के क्षेत्र में आते हैं। पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। न्यायाधीश न्यायमूर्ति रामलाल, कार्यकाल पंद्रह आठ उन्नीस सौ सैंतालीस से अठारह एक उन्नीस सौ उनचास। न्यायमूर्ति सुधीर रंजन दास, कार्यकाल उन्नीस एक उन्नीस सौ उनचास से बीस एक उन्नीस सौ पचास। न्यायमूर्ति एरिक वेस्टन, कार्यकाल बीस एक उन्नीस सौ पचास से आठ बारह उन्नीस सौ बावन। न्यायमूर्ति अमरनाथ भंडारी, कार्यकाल नौ बारह उन्नीस सौ बावन से आठ ग्यारह उन्नीस सौ उनसठ। न्यायमूर्ति गोपाल दास खोसला, कार्यकाल उन्नीस ग्यारह उन्नीस सौ उनसठ से चौदह बारह उन्नीस सौ इकसठ। न्यायमूर्ति डोनाल्ड फाल्शो, कार्यकाल पंद्रह बारह उन्नीस सौ इकसठ से उनतीस पाँच उन्नीस सौ छियासठ। न्यायमूर्ति मेहर सिंह, कार्यकाल तीस पाँच उन्नीस सौ छियासठ से पंद्रह आठ उन्नीस सौ सत्तर। न्यायमूर्ति हरवंश सिंह, कार्यकाल सोलह आठ उन्नीस सौ सत्तर से नौ चार उन्नीस सौ चौहत्तर। न्यायमूर्ति दयाकृष्ण महाजन, कार्यकाल दस चार उन्नीस सौ चौहत्तर से दस पाँच उन्नीस सौ चौहत्तर। न्यायमूर्ति रंजीत सिंह नरूला, कार्यकाल ग्यारह पाँच उन्नीस सौ चौहत्तर से इकतीस दस उन्नीस सौ सतहत्तर। न्यायमूर्ति आनंद देव कौशल, कार्यकाल एक ग्यारह उन्नीस सौ सतहत्तर से सत्रह सात उन्नीस सौ अठहत्तर। न्यायमूर्ति सुरजीत सिंह संधावलिया, कार्यकाल इक्कीस सात उन्नीस सौ अठहत्तर से अट्ठाईस ग्यारह उन्नीस सौ तिरासी। न्यायमूर्ति प्रेमचंद जैन, कार्यकाल एक आठ उन्नीस सौ पचासी से अठारह आठ उन्नीस सौ छियासी। न्यायमूर्ति हृदयनाथ सेठ, कार्यकाल उन्नीस आठ उन्नीस सौ छियासी से चौदह दस उन्नीस सौ सतासी। न्यायमूर्ति देवी सिंह तेवतिया, कार्यकाल पंद्रह दस उन्नीस सौ सतासी से उनतीस दस उन्नीस सौ सतासी। न्यायमूर्ति वीरस्वामी रामस्वामी, कार्यकाल बारह दस उन्नीस सौ सतासी से छह दस उन्नीस सौ नवासी। न्यायमूर्ति शांति स्वरूप दीवान, कार्यकाल चौबीस दस उन्नीस सौ नवासी से इकतीस बारह उन्नीस सौ नवासी। न्यायमूर्ति जितेंद्र वीर गुप्ता, कार्यकाल नौ सात उन्नीस सौ नब्बे से एक पाँच उन्नीस सौ इक्यानवे।
न्यायमूर्ति विपिन चंद्र वर्मा, कार्यकाल उन्नीस नौ उन्नीस सौ इक्यानवे से दो पाँच उन्नीस सौ बयानवे। न्यायमूर्ति मंडागड्डे रामा जोइस, कार्यकाल तीन पाँच उन्नीस सौ बयानवे से इकतीस आठ उन्नीस सौ बयानवे। न्यायमूर्ति सुदर्शन दयाल अग्रवाल, कार्यकाल तेरह ग्यारह उन्नीस सौ बयानवे से चौदह एक उन्नीस सौ चौरानवे। न्यायमूर्ति सुधाकर पंडित राव कुर्दुकर, कार्यकाल सोलह एक उन्नीस सौ चौरानवे से सत्ताईस तीन उन्नीस सौ छियानवे। न्यायमूर्ति के श्रीधरन, कार्यकाल तीस सात उन्नीस सौ छियानवे से अठारह दस उन्नीस सौ सत्तानवे। न्यायमूर्ति ए बी सहरया, कार्यकाल सात ग्यारह उन्नीस सौ सत्तानवे से चौदह नौ दो हज़ार दो। न्यायमूर्ति विनोद कुमार रॉय, कार्यकाल चौदह दस दो हज़ार दो से इक्कीस दो दो हज़ार पाँच। न्यायमूर्ति डी के जैन, कार्यकाल ग्यारह तीन दो हज़ार पाँच से छः चार दो हज़ार छः। न्यायमूर्ति विजेंद्र जैन, कार्यकाल अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार छः से एक आठ दो हज़ार आठ। न्यायमूर्ति तीरथ सिंह ठाकुर, कार्यकाल ग्यारह आठ दो हज़ार आठ से सत्रह ग्यारह दो हज़ार नौ। न्यायमूर्ति मुकुल मुदगल, कार्यकाल पाँच बारह दो हज़ार नौ से तीन एक दो हज़ार ग्यारह। न्यायमूर्ति रंजन गोगोई, कार्यकाल बारह दो दो हज़ार ग्यारह से तेईस चार दो हज़ार बारह। न्यायमूर्ति ए के सिकरी, कार्यकाल तेईस नौ दो हज़ार बारह से ग्यारह चार दो हज़ार तेरह। न्यायमूर्ति संजय किशन कौल, कार्यकाल एक छः दो हज़ार तेरह से पच्चीस सात दो हज़ार चौदह। न्यायमूर्ति एस जे वाजिफदार, कार्यकाल छब्बीस सात दो हज़ार चौदह से वर्तमान। पृष्ठ संख्या 201। जिला प्रशासन। हरियाणा के गठन के समय राज्य में कुल सात जिले थे: अंबाला, करनाल, रोहतक, गुड़गांव, महेंद्रगढ़, हिसार व जींद। हरियाणा क्षेत्रफल, जनसंख्या एवं जनघनत्व एक नवंबर 1966 को। जिला हिसार क्षेत्रफल तेरह हजार आठ सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या पंद्रह लाख चालीस हजार पाँच सौ आठ, जनघनत्व व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एक सौ ग्यारह। जिला रोहतक क्षेत्रफल छः हजार चालीस वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या चौदह लाख बीस हजार तीन सौ इक्यानवे, जनघनत्व दो सौ पैंतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। जिला गुड़गांव क्षेत्रफल छः हजार छियासी वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या बारह लाख चालीस हजार सात सौ छः, जनघनत्व दो सौ चार। जिला करनाल क्षेत्रफल सात हजार नौ सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या चौदह लाख नब्बे हजार चार सौ तीस, जनघनत्व व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एक सौ सतासी। जिला जींद क्षेत्रफल दो हजार सात सौ बारह वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या चार लाख चौंसठ हजार आठ सौ तिहत्तर, जनघनत्व व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एक सौ चौंसठ। जिला महेंद्रगढ़ क्षेत्रफल तीन हजार चार सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या पाँच लाख सत्तालीस हजार आठ सौ पचास, जनघनत्व व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एक सौ अट्ठावन।
जिला अंबाला, क्षेत्रफल 3702 वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या आठ लाख पिचासी हज़ार सात सौ पचासी, जनघनत्व व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर दो सौ इकतीस। वर्तमान में हरियाणा में 21 जिले हैं। 2 अक्टूबर 2004 में मेवात, सत्यमेवपुरम पुराना नाम, बीसवां जिला तथा 30 मार्च 2008 को पलवल 21वां जिला बना। इसका गठन गुड़गांव और फरीदाबाद जिलों के क्षेत्रों को मिलाकर किया गया है। हरियाणा जिलों का विवरण। जिला अंबाला, क्षेत्रफल पंद्रह वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय अंबाला, स्थापना तिथि 1 नवंबर 1966। जिला भिवानी, क्षेत्रफल पाँच हज़ार निन्यानवे वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय भिवानी, स्थापना तिथि 22 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर। जिला फरीदाबाद, क्षेत्रफल इक्कीस सौ इक्यावन वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय फरीदाबाद, स्थापना तिथि 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी। जिला फतेहाबाद, क्षेत्रफल 2520 वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय फतेहाबाद, स्थापना तिथि 15 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे। जिला गुड़गांव, क्षेत्रफल बारह सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय गुड़गांव, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। जिला हिसार, क्षेत्रफल तीन हज़ार नौ सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय हिसार, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। जिला झज्जर, क्षेत्रफल अठारह सौ चौंतीस वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय झज्जर, स्थापना तिथि 15 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे। जिला जींद, क्षेत्रफल 2702 वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय जींद, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। जिला कैथल, क्षेत्रफल 2317 वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय कैथल, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। जिला करनाल, क्षेत्रफल उन्नीस सौ सड़सठ वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय करनाल, स्थापना तिथि 23 जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर। जिला कुरुक्षेत्र, क्षेत्रफल सोलह सौ बयासी दशमलव पाँच तीन वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय कुरुक्षेत्र, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। जिला महेंद्रगढ़, क्षेत्रफल अठारह सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय नारनौल, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। जिला पंचकुला, क्षेत्रफल 816 वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय पंचकुला, स्थापना तिथि 26 अगस्त 1975। जिला पानीपत, क्षेत्रफल बारह सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय पानीपत, स्थापना तिथि 22 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर। जिला रेवाड़ी, क्षेत्रफल पंद्रह सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय रेवाड़ी, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी। जिला रोहतक, क्षेत्रफल सोलह सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय रोहतक, स्थापना तिथि 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी। जिला सिरसा, क्षेत्रफल चार हज़ार दो सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय सिरसा, स्थापना तिथि 15 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे। जिला सोनीपत, क्षेत्रफल 2260 वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय सोनीपत, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी। जिला यमुनानगर, क्षेत्रफल सत्रह सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर, मुख्यालय यमुनानगर, स्थापना तिथि 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी। जिला मेवात, क्षेत्रफल 1860 वर्ग किलोमीटर, कोष्ठक में अस्थायी, मुख्यालय नूह, स्थापना तिथि 4 अप्रैल 2004।
जिला पलवल, क्षेत्रफल तेरह सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर, कोष्ठक में अस्थायी, मुख्यालय पलवल, स्थापना तिथि 15 अगस्त 2008। प्रशासन की सुविधा की दृष्टि से हरियाणा को चार मंडलों में विभाजित किया गया है। प्रत्येक मंडल का अधिकारी आयुक्त, कमिश्नर होता है, जो भारतीय प्रशासनिक सेवा का वरिष्ठ अधिकारी होता है। प्रत्येक मंडल में कुछ जिले होते हैं। राज्य में चार मंडलों को 21 जिलों में विभाजित किया गया है। प्रत्येक जिले का प्रमुख अधिकारी एक उपायुक्त, डिप्टी कमिश्नर होता है, जो भारतीय प्रशासनिक सेवा या राज्य प्रशासनिक सेवा का वरिष्ठ अधिकारी होता है। पृष्ठ संख्या 202। जिले का शासन प्रबंध उसी की देखरेख में चलता है। जिले में शांति व्यवस्था बनाए रखने की जिम्मेदारी उसी की होती है। इस हेतु वो उचित कार्यवाही करता है। शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखने में उसकी सहायता के लिए पुलिस अधीक्षक तथा उसके अधीन कर्मचारी होते हैं। पुलिस अधीक्षक भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस या राज्य पुलिस सेवा का वरिष्ठ अधिकारी होता है, जो अपने विभाग में उपायुक्त के समकक्ष ही माना जाता है। जिले में भूमि कर एकत्र करवाना भी उपायुक्त का प्रमुख कार्य है। इस कार्य में उपमंडल अधिकारी, पटवारी, कानूनगो तथा तहसीलदार उसका सहयोग करते हैं। प्राकृतिक आपदाओं जैसे बाढ़, अकाल आदि के समय उपायुक्त उचित कार्यवाही कर लोगों को राहत प्रदान करता है। उपायुक्त ही जिले का मुख्य निर्वाचन अधिकारी होता है। जिले में निष्पक्ष और सुव्यवस्थित तरीके से चुनाव संपन्न करवाना उपायुक्त का ही दायित्व होता है। उपायुक्त ही जिले में किए जाने वाले विकास और कल्याण कार्यों के लिए समन्वयन और दिशा निर्देशन का कार्य करता है। सामान्य प्रशासन तथा सभी विभागों के अधिकारियों के बीच समन्वय का कार्य उपायुक्त ही करता है। हरियाणा प्रशासनिक इकाई, प्रशासनिक मंडल संख्या चार, प्रशासनिक जिला संख्या इक्कीस, प्रशासनिक तहसील संख्या तिरासी, प्रशासनिक उप तहसील संख्या सैंतालीस, प्रशासनिक खंड संख्या 126, प्रशासनिक ग्राम कोष्टक में निर्जन गांव सहित संख्या छह हजार तिरासी, प्रशासनिक ग्राम कोष्टक में आबाद गांव संख्या छह हजार आठ सौ इकतालीस। स्थानीय स्वशासन। स्वतंत्रता के बाद वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता समिति की संस्तुतियों के आधार पर वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर से शुरू की गई द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था भारत के सभी राज्यों में लागू है। वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में संसद द्वारा पारित तिहत्तरवें व चौहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद देश में पंचायती राज व स्थानीय स्वशासन में सुधार तथा स्थायित्व आया और इन संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ। संविधान के पंचायतों व स्थानीय स्वशासन से संबंधित भाग नौ में कई उपबंध तथा ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूचियां जोड़ी गई हैं। भारत में पंचायती राज व्यवस्था त्रिस्तरीय है। इसमें ग्राम स्तर पर ग्राम सभा, खंड या प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति तथा जिला स्तर पर जिला परिषद होती है।
पंचायत के सदस्य और सरपंच का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से होता है। मध्य स्तर पर अध्यक्ष का भी प्रत्यक्ष रूप से चुनाव होता है। जिला स्तर पर मताधिकार केवल चुने हुए सदस्यों का होता है। आरक्षण। अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण की व्यवस्था है। महिलाओं के लिए एक तिहाई स्थान आरक्षित है। आरक्षण चक्रीय पद्धति के आधार पर होता है। कार्यकाल। सभी पंचायती राज संस्थाओं के लिए पाँच वर्ष की समान अवधि की व्यवस्था है। यदि किसी कारणवश संस्था भंग कर दी जाती है तो भंग किए जाने की तारीख से छह महीने की अवधि समाप्त होने से पूर्व ही निकाय के गठन हेतु चुनाव प्रक्रिया पूरी हो जानी चाहिए। वित्तीय अधिकार, पंचायतों को दर एवं शुल्क, प्रभार आदि लगाने की व्यवस्था है। वित्तीय स्थिति की समीक्षा और सरकारों को संस्तुतियाँ देने के लिए प्रत्येक पाँच वर्ष में एक राज्य वित्त आयोग के गठन की व्यवस्था है। ई गवर्नेंस केंद्र, राज्य में उत्कृष्ट और कम खर्चीली ई गवर्नेंस के लिए सेवा की गुणवत्ता में सुधार लाने और जनता को समुचित जानकारी प्रदान करने के लिए विभिन्न सार्वजनिक उपाय लागू किए गए हैं। सरकार ने ई गवर्नेंस के लिए एक केंद्र खोला है, जिसमें सर्वर कक्ष ज्ञान केंद्र, विकास केंद्र, वेब स्टूडियो, प्रशिक्षण प्रयोगशाला, डिजिटल लाइब्रेरी, प्रौद्योगिकी केंद्र एवं वीडियो कॉन्फ्रेंस कक्ष आदि सुविधाएँ हैं। ये केंद्र सरकारी विभागों, बोर्डों और निगमों के कर्मचारियों को प्रशिक्षण प्रदान कर रहा है। प्रदेश सरकार ने राज्य में सूचना प्रौद्योगिकी की शिक्षा के विस्तार के लिए पहल करते हुए ब्लॉक स्तर पर कंप्यूटर मतदान केंद्र स्थापित किए हैं। पृष्ठ संख्या 203 हरियाणा में पंचायती राज अधिनियम। राज्य के गठन के उपरांत संविधान के तिहत्तरवें संशोधन के अनुरूप हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे बनाया गया, जो 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से प्रभावी हुआ। 24 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को हरियाणा पंचायती राज निर्वाचन नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे की रचना की गई तथा इसके बाद 16 फरवरी उन्नीस सौ पचानवे को हरियाणा पंचायती राज उन्नीस सौ पचानवे अधिसूचित किया गया। 14 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को हरियाणा पंचायती राज वित्त बजट एवं लेखा एवं अंकेक्षण एवं कर एवं कार्य नियमावली उन्नीस सौ छियानवे अधिसूचित किया गया। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के तहत राज्य में पंचायती राज संस्थाओं को संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में वर्णित उनतीस विषयों से संबद्ध अधिकार एवं कर्तव्य सौंपे गए, जिनमें से प्रमुख हैं ईंधन, सड़कें, पुल, घाट, प्राथमिक शिक्षा, ग्रामीण विद्युतीकरण, परिवार व कल्याण, बाजार व मेले, गरीबी उन्मूलन योजनाएँ, पर्यावरण संरक्षण व वृक्षारोपण, चकबंदी, भूमि सुधार, पेयजल, छोटी नहरें व सिंचाई, पशुपालन, पशुओं का चारा, खादी व ग्रामोद्योग, सार्वजनिक वितरण व्यवस्था, सार्वजनिक स्वास्थ्य आदि।
ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत का प्रमुख सरपंच होता है जो ग्राम सभा सदस्यों द्वारा निर्वाचित होता है। पंचायत क्षेत्र के विभिन्न वार्डों से छह से बारह पंचों का भी निर्वाचन होता है। वर्तमान में हरियाणा में कुल छह हजार तिरासी ग्राम पंचायत हैं। हरियाणा में पंचायती राज संस्थाएँ एवं प्रतिनिधि। अंबाला, कुल ग्राम पंचायतें 405, कुल पंचायत समितियाँ छह, कुल पंचायत समिति सदस्य 119, कुल जिला परिषद सदस्य 14। जिला भिवानी, कुल ग्राम पंचायतें चार सौ इकसठ, कुल पंचायत समितियाँ 10, कुल पंचायत समिति सदस्य 211, कुल जिला परिषद सदस्य उनतीस। जिला फरीदाबाद, कुल ग्राम पंचायतें 111, कुल पंचायत समितियाँ दो, कुल पंचायत समिति सदस्य सत्तावन, कुल जिला परिषद सदस्य 10। फतेहाबाद, कुल ग्राम पंचायतें 245, कुल पंचायत समितियाँ छह, कुल पंचायत समिति सदस्य 130, कुल जिला परिषद सदस्य 17। जिला गुड़गांव, कुल ग्राम पंचायतें 210, कुल पंचायत समितियाँ चार, कुल पंचायत समिति सदस्य छियासी, कुल जिला परिषद सदस्य 10। जिला हिसार, कुल ग्राम पंचायतें 309, कुल पंचायत समितियाँ नौ, कुल पंचायत समिति सदस्य 217, कुल जिला परिषद सदस्य 28। जिला जींद, कुल ग्राम पंचायतें 300, कुल पंचायत समितियाँ सात, कुल पंचायत समिति सदस्य एक सौ बहत्तर, कुल जिला परिषद सदस्य 24। जिला झज्जर, कुल ग्राम पंचायतें दो सौ उनचास, कुल पंचायत समितियाँ पाँच, कुल पंचायत समिति सदस्य 118, कुल जिला परिषद सदस्य 18। जिला पंचकुला, कुल ग्राम पंचायतें 121, कुल पंचायत समितियाँ चार, कुल पंचायत समिति सदस्य 40, कुल जिला परिषद सदस्य 10। महेंद्रगढ़, कुल ग्राम पंचायतें तीन सौ चवालीस, कुल पंचायत समितियाँ पाँच, कुल पंचायत समिति सदस्य 140, कुल जिला परिषद सदस्य 18। जिला रेवाड़ी, कुल ग्राम पंचायतें तीन सौ इक्यावन, कुल पंचायत समितियाँ पाँच, कुल पंचायत समिति सदस्य 123, कुल जिला परिषद सदस्य 16। जिला रोहतक, कुल ग्राम पंचायतें एक सौ इकतालीस, कुल पंचायत समितियाँ पाँच, कुल पंचायत समिति सदस्य 107, कुल जिला परिषद सदस्य 14। जिला सोनीपत, कुल ग्राम पंचायतें तीन सौ तेईस, कुल पंचायत समितियाँ सात, कुल पंचायत समिति सदस्य एक सौ सतहत्तर, कुल जिला परिषद सदस्य 24। जिला सिरसा, कुल ग्राम पंचायतें तीन सौ चौंतीस, कुल पंचायत समितियाँ सात, कुल पंचायत समिति सदस्य 170, कुल जिला परिषद सदस्य 21। जिला यमुनानगर, कुल ग्राम पंचायतें चार सौ इकतालीस, कुल पंचायत समितियाँ छह, कुल पंचायत समिति सदस्य 122, कुल जिला परिषद सदस्य 16। जिला कुरुक्षेत्र, कुल ग्राम पंचायतें तीन सौ बयासी, कुल पंचायत समितियाँ पाँच, कुल पंचायत समिति सदस्य 117, कुल जिला परिषद सदस्य 15। जिला कैथल, कुल ग्राम पंचायतें 270, कुल पंचायत समितियाँ छह, कुल पंचायत समिति सदस्य 141, कुल जिला परिषद सदस्य 19। जिला करनाल, कुल ग्राम पंचायतें तीन सौ बहत्तर, कुल पंचायत समितियाँ छह, कुल पंचायत समिति सदस्य एक सौ चौहत्तर, कुल जिला परिषद सदस्य बाईस। जिला पानीपत, कुल ग्राम पंचायतें एक सौ सड़सठ, कुल पंचायत समितियाँ पाँच, कुल पंचायत समिति सदस्य एक सौ ग्यारह, कुल जिला परिषद सदस्य चौदह। जिला मेवात, कुल ग्राम पंचायतें तीन सौ आठ, कुल पंचायत समितियाँ पाँच, कुल पंचायत समिति सदस्य एक सौ अट्ठाईस, कुल जिला परिषद सदस्य अठारह। जिला पलवल, कुल ग्राम पंचायतें दो सौ उनचालीस, कुल पंचायत समितियाँ चार, कुल पंचायत समिति सदस्य एक सौ बारह, कुल जिला परिषद सदस्य सत्रह। कुल मिला के ग्राम पंचायतें छः हजार तिरासी, कुल मिला के पंचायत समितियाँ एक सौ उन्नीस, कुल मिला के पंचायत समिति सदस्य दो हजार सात सौ बहत्तर, कुल मिला के जिला परिषद सदस्य तीन हजार चौहत्तर। पृष्ठ संख्या दो सौ चार। पंचायत समिति, इसमें एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष, प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य तथा क्षेत्र से निर्वाचित विधानसभा के सदस्य होते हैं। वर्तमान में हरियाणा में कुल 119 पंचायत समितियाँ हैं। जिला परिषद, इसमें जिले के वार्डों से प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य, जिले की सभी पंचायत समितियों के अध्यक्ष तथा जिला क्षेत्र से निर्वाचित लोकसभा सदस्य एवं विधानसभा सदस्य शामिल होते हैं। वर्तमान में राज्य में कुल 21 जिला परिषद हैं। पंचायती राज व्यवस्था के प्रशासन हेतु राज्य में शीर्ष संस्था विकास एवं पंचायत निदेशालय है, जिसका प्रमुख निदेशक होता है। जिला और खंड स्तर पर क्रमशः जिला विकास एवं पंचायत अधिकारी डीडीपीओ तथा खंड विकास एवं पंचायत अधिकारी बीडीपीओ होते हैं। हरियाणा में पंचायती राज से संबंधित नए सुधार। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम में नए सुधार के अनुसार राज्य में वर्ष में दो बार 13 अप्रैल और 2 अक्टूबर को ग्राम सभा की बैठक बुलाना आवश्यक होता है। राज्य में उप सरपंच का पद समाप्त कर दिया गया है तथा सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के प्रावधान को समाप्त करने की व्यवस्था की गई है, जिससे उसकी कार्यप्रणाली को अधिक प्रभावी और सुचारू बनाया जा सके। हरियाणा में चुनाव कार्यक्रम घोषित होने के सात दिन के अंदर उसे अपना पद छोड़ना होगा। सरपंचों की निर्धारित सीमा से अधिक नकद राशि रखने पर ऐसी राशि पर 21 प्रतिशत की दर से दंडात्मक ब्याज लेने का प्रावधान किया गया है। सरपंचों और पंचों में अदालती मामलों के प्रति टालमटोल की प्रवृत्ति को रोकने के लिए उन्हें छह वर्ष की अवधि के लिए निलंबित करने की व्यवस्था की गई है। ग्राम विकास समितियों का गठन। ग्रामीण क्षेत्रों में विकास प्रक्रिया को तेज करने तथा विकास कार्यों में गुणवत्ता व पारदर्शिता लाने और उसमें अधिक लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करने हेतु विकास समितियों के गठन का निर्णय लिया गया है। ग्रामीण विकास के जो काम विभिन्न एजेंसियों से करवाए जाते हैं थे, उसे अब विकास समितियों के माध्यम से करवाया जा रहा है। सरकार द्वारा पैसा सीधे पंचायतों को भेजा जाता है, जो ग्राम विकास निधि नामक खाते में जमा होता है तथा उसका संचालन सरपंच तथा दो अन्य सदस्यों द्वारा किया जाता है। प्रोत्साहन व पुरस्कार।
बेहतर कार्य करने वाली पंचायती राज संस्थाओं को राज्य सरकार ने उन्हें पुरस्कृत करने का निर्णय लिया है। जिला परिषदों को प्रथम, द्वितीय व तृतीय पुरस्कार क्रमशः आठ लाख रुपए, पाँच लाख रुपए व तीन लाख रुपए दिए जाएँगे। जिस ग्राम में खुले में मल त्याग नहीं होगा, उस ग्राम को पाँच लाख रुपए पुरस्कार स्वरूप दिए जाएँगे। प्रत्येक ज़िले के श्रेष्ठ गाँव को पाँच लाख रुपए तथा राज्य के श्रेष्ठ गाँव को दस लाख रुपए का चौधरी देवीलाल पुरस्कार दिया जाएगा। की पॉइंट्स, हरियाणा में प्रतिवर्ष दो बार तेरह अप्रैल और दो अक्टूबर को ग्राम सभा की बैठक बुलाना अनिवार्य है। हरियाणा में पंचायती राज अधिनियम 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को प्रभावी हुआ। राज्य में उप सरपंच का पद समाप्त कर दिया गया। हरियाणा में सरपंच को चुनाव कार्यक्रम प्रकाशित होने के सात दिन के अंदर अपना पद छोड़ना होता है। हरियाणा में सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने में प्रावधान को समाप्त कर दिया गया है। पृष्ठ संख्या 205। पंचायती राज संस्थाओं को नए अधिकार। वर्ष 1999 के बाद पंचायती राज संस्थाओं को अधिक प्रशासनिक और वित्तीय अधिकार प्रदान किए गए हैं। ग्राम पंचायतें अब एक लाख पच्चीस हजार रुपए तक के विकास कार्य करवा सकती है, जो पहले केवल पच्चीस हजार रुपए तक था। पंचायत समितियाँ तीन लाख तथा जिला परिषदें पाँच लाख तक के कार्यों को करवा सकती है। ग्राम पंचायतों को उनके क्षेत्रों में स्वच्छता एवं पर्यावरण सुधार के लिए कम से कम चौबीस सौ रुपये और अधिक से अधिक आठ हजार चार सौ रुपये की राशि का अनुदान उनकी जनसंख्या के आधार पर दिया जाएगा। पंचायत समिति व जिला परिषद के भवनों की देखरेख के लिए 25 लाख रुपए की राशि का प्रावधान किया गया है। नगर निकाय। चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा नगरों में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था की गई है। छोटे नगरों में नगर पालिका तथा बड़े नगरों में नगर निगम। नगरों को अनेक वार्डों में बांटकर नगरीय स्थानीय निकायों का गठन होता है। इनके अध्यक्ष को मेयर या चेयरमैन कहा जाता है। नगर निकायों को भी पंचायतों की तरह वित्तीय और प्रशासनिक अधिकार प्राप्त हैं। चुनाव और आरक्षण की व्यवस्था भी पंचायतों के समान है। राज्य चुनाव आयोग चुनाव से संबंध तथा राज्य वित्त आयोग वित्तीय सुपुर्दगी से संबंध निकाय हैं। वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर के अधिनियम के खंड दो अ के अनुसार राज्य में शहरी स्थानीय निकायों को तीन भागों में बांटा गया है। नगर पालिका समिति। इसका गठन वैसे क्षेत्रों जिनकी संख्या पचास हजार से अधिक नहीं है हेतु किया जाता है। वर्तमान में राज्य में नगर पालिका समितियों की संख्या छियालीस है। नगर पालिका परिषद। इसका गठन वैसे छोटे शहरों हेतु किया जाता है जिनकी जनसंख्या पचास हजार से अधिक है परंतु तीन लाख से कम है। वर्तमान में राज्य में इक्कीस नगर पालिका परिषदें हैं। नगर निगम। इसका गठन वैसे बड़े शहरी क्षेत्रों हेतु किया जाता है जिनकी जनसंख्या तीन लाख से अधिक है। वर्तमान में राज्य में एक नगर निगम फरीदाबाद में है जिसके अंतर्गत 25 वार्ड हैं।
पंचायती राज के मुख्य कार्य। राज्य के प्राइमरी स्कूल सीधे जिला परिषदों के नियंत्रण में कार्य करेंगे। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तथा उप स्वास्थ्य केंद्रों में कार्यरत कर्मचारियों के अवकाश के संबंध में पंचायती राज संस्था अपनी टिप्पणी देगा। कृषि विकास अधिकारी ग्रामों के दौरे के समय ग्राम पंचायत द्वारा रखे गए रजिस्टर में अपनी हाजिरी अंकित करेंगे तथा कृषि विभाग से संबंधित प्रदर्शनी, पौधा संरक्षण संयंत्र उपलब्ध करवाने के बारे में लाभार्थियों का चयन ग्राम पंचायतों के परामर्श से किया जाएगा। ग्राम पंचायतें स्टॉकमैन केंद्र तथा पशु चिकित्सालय के भवनों का रखरखाव करेंगी, जिसके लिए विभाग द्वारा उन्हें वित्तीय सहायता उपलब्ध करवाई जाएँगी। ग्राम पंचायत के सिफारिश पर इन केंद्रों तथा डिस्पेंसरियों में कार्यरत कर्मचारियों का अर्जित अवकाश स्वीकृत किया जाएगा। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता तथा आंगनबाड़ी सहायक के चयन के लिए गठित कमेटी में भी पंचायती राज संस्थाओं की महिला सदस्यों को शामिल किया जाएगा। आंगनबाड़ी केंद्रों में पौष्टिक आहार का वितरण सरपंच या महिला पंच की उपस्थिति में किया जाएगा। जिला परिषदों व पंचायत समितियों द्वारा मनोनीत महिला सदस्य आंगनबाड़ी केंद्रों का निर्धारण कर सकेंगी और वे परियोजना अधिकारी तथा सीडीपीओ को भी अपने साथ दौरे पर ले जा सकती हैं। वृद्धावस्था पेंशन, विधवा पेंशन तथा अपंग पेंशन के लिए पात्र व्यक्तियों का चयन ग्राम पंचायतों की सिफारिश पर किया जाता है। सरपंच या पंच उपस्थिति में पेंशन का वितरण किया जाता है। ग्राम में राशन कार्ड बनवाने व राशन डिपो आवंटित करने में ग्राम पंचायत राशन डिपो का निरीक्षण कर सकेगी और खाद्य पदार्थों का वितरण सरपंच या पंच की उपस्थिति में किया जाएगा। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कमियों के संबंध में ग्राम पंचायत अपनी रिपोर्ट खाद्य एवं पूर्ति नियंत्रक को भेजेगी। ग्राम पंचायतें बिजली, पेयजल, सिंचाई के पानी की चोरी रोकने के बारे में संबंधित विभाग को अपना भरपूर सहयोग देंगी तथा गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत संसाधन पंचायत समिति की सलाह पर ही लाभार्थियों को उपलब्ध करवाए जाएँगे। इस बारे में पंचायतें अपनी सिफारिश पंचायत समिति को भेजेंगी। नगर परिषदों में कार्य कर रहे पालिका अभियंताओं को प्राक्कलन की तकनीकी स्वीकृति दिए जाने का अधिकार एक लाख रुपए से बढ़ाकर तीन लाख रुपए तथा नगर पालिकाओं के कनिष्ठ अभियंताओं को तकनीकी स्वीकृति देने के अधिकार को पचास हजार रुपए से बढ़ाकर डेढ़ लाख रुपए कर दिया गया है। चंडीगढ़ के सेक्टर 28 में पाँच करोड़ रुपए की लागत से हरियाणा पंचायत भवन का निर्माण करवाया गया है। नलकूप पर आधारित जल आपूर्ति योजना में कार्यरत कर्मचारी वर्ग अपनी हाजिरी ग्राम पंचायत द्वारा रखे गए रजिस्टर में लगाएगा और पंचायत द्वारा प्रस्तुत की गई उपस्थिति रिपोर्ट के आधार पर ही कर्मचारियों को वेतन का भुगतान किया जाएगा। जिला तथा खंड स्तर पर खेलकूद प्रतियोगिताएँ संबंध जिला परिषद व पंचायत समिति द्वारा खेल विभाग के अधिकारियों की देखरेख में करवाई जाएँगी। इन प्रतियोगिताओं के लिए विभाग द्वारा इन संस्थाओं को वित्तीय सहायता उपलब्ध करवाई जाएगी। यदि ग्राम का कोई व्यक्ति पुलिस हिरासत में लिया जाता है तो संबंधित थानाध्यक्ष इस संबंध में सरपंच को जानकारी देगा। पृष्ठ संख्या 206। केंद्रीय मंत्रिमंडल कोष्ठक में सचिवालय, कोष्ठक समाप्त।
श्री मनोहर लाल खट्टर, दायित्व एवं विभाग, गृह ऊर्जा, टाउन एवं कंट्री योजना और शहरी संपदा, खान एवं भूविज्ञान, न्याय प्रशासन, स्थापत्य, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, सामान्य प्रशासन अभिलेखागार, जेल, सूचना, जनसंपर्क एवं सांस्कृतिक कार्य, कार्मिक और प्रशिक्षण, राजभवन संबंधित कार्य, आवास, शहरी स्थानीय निकाय, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी, अक्षय ऊर्जा और अन्य वे विभाग जो विशेष रूप से किसी भी मंत्री को आवंटित नहीं। श्री राम बिलास शर्मा, दायित्व एवं विभाग, शिक्षा एवं भाषा, परिवहन, तकनीकी शिक्षा, खाद्य एवं आपूर्ति, पर्यटन, नगर विमानन, संसदीय कार्य, पुरातत्व और संग्रहालय, आतिथ्य। कैप्टन अभिमन्यु, दायित्व एवं विभाग, वित्त, राजस्व एवं प्रबंधन, आबकारी एवं कराधान योजना, वन, पर्यावरण, श्रम एवं रोज़गार, उद्योग एवं वाणिज्य, कानून और विधान, संस्थागत वित्त और उधार नियंत्रण, समेकन, पुनर्वास और औद्योगिक प्रशिक्षण। श्री ओम प्रकाश धनकर, दायित्व एवं विभाग, कृषि, पंचायत एवं विकास, सिंचाई, पशुपालन एवं डेयरी और मत्स्य पालन। श्री अनिल विज, दायित्व एवं विभाग, स्वास्थ्य एवं चिकित्सा, शिक्षा, आयुष, ईएसआई, चुनाव, खेल और युवा मामले। श्री नरबीर सिंह, दायित्व एवं विभाग, लोक निर्माण, वन, औद्योगिक प्रशिक्षण। श्रीमती कविता जैन, दायित्व एवं विभाग, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता, महिला एवं बाल विकास, अनुसूचित जातियों और पिछड़े वर्गों का कल्याण। कृष्ण लाल पंवार, दायित्व एवं विभाग, परिवहन आवास। राज्य मंत्री श्री विक्रम सिंह यादव, दायित्व एवं विभाग, सहयोग, स्वतंत्र प्रभार, मुद्रण और स्टेशनरी, स्वतंत्र प्रभार, विकास एवं पंचायत, विकास एवं पंचायत मंत्री के साथ संलग्न। श्री कृष्ण कुमार, दायित्व एवं विभाग, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता, कोष्ठक प्रारंभ, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री के साथ संलग्न, कोष्ठक समाप्त, महिला एवं बाल विकास, अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग कल्याण। श्री करण देव कंबोज, दायित्व एवं विभाग, खाद्य एवं आपूर्ति, परिवहन, पर्यटन एवं आतिथ्य। श्री घनश्याम सर्राफ, दायित्व एवं विभाग, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी, कोष्ठक में स्वतंत्र प्रभार, कोष्ठक समाप्त, आबकारी एवं कराधान, कोष्ठक प्रारंभ, आबकारी एवं कराधान मंत्री के साथ संलग्न, कोष्ठक समाप्त। श्री नायब सिंह, दायित्व एवं विभाग, खान और भूविज्ञान, कोष्ठक में मुख्यमंत्री के साथ संलग्न, कोष्ठक समाप्त। अक्षय ऊर्जा, कोष्ठक में मुख्यमंत्री के साथ संलग्न, कोष्ठक समाप्त। मुख्य संसदीय सचिव श्री श्याम सिंह, दायित्व एवं विभाग जेलों, मुख्यमंत्री के साथ संलग्न, राजस्व एकीकरण और पुनर्वास, कोष्ठक में साथ संलग्न वित्त मंत्री, कोष्ठक समाप्त। श्री बख्शीश सिंह विर्क, दायित्व एवं विभाग विकास एवं पंचायत कृषि मंत्री के साथ संलग्न। श्रीमती सीमा त्रिखा, दायित्व एवं विभाग पर्यटन और आतिथ्य शिक्षा मंत्री के साथ संलग्न। डॉक्टर कमल गुप्ता, दायित्व एवं विभाग स्वास्थ्य स्वास्थ्य मंत्री के साथ संलग्न। जानकारी 27 अक्टूबर 2015 के अनुसार। पृष्ठ संख्या 207 सेल्फ चेक। प्रश्न संख्या एक एक पृथक स्वतंत्र राज्य के रूप में हरियाणा का गठन कब हुआ? ऑप्शन ए एक नवंबर 1966, ऑप्शन बी एक नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ, ऑप्शन सी एक नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर, ऑप्शन डी एक नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर। उत्तर है ऑप्शन ए एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। प्रश्न दो, हरियाणा के प्रथम राज्यपाल कौन थे? Option A Shri Dharmveer, option B Shri B N Chakravarti, option C Shri Jai Sukhlal, option D Shri Harcharan Singh Brar. उत्तर है ऑप्शन ए श्री धर्मवीर। प्रश्न संख्या तीन, हरियाणा में अब तक सर्वाधिक लंबी अवधि का कार्यकाल किस राज्यपाल का रहा? Option A B N Chakravarti, option B Dhanik Lal Mandal, option C Babu Parmanand, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर option A B N Chakravarti. प्रश्न चार, राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री थे? Option A Bhagwat Dayal Sharma, option B Rao Virendra Singh, option C Bansi Lal, option D Banarsi Das Gupta. उत्तर है ऑप्शन ए भगवत दयाल शर्मा। प्रश्न पाँच, हरियाणा में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ है? ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी दो। उत्तर ऑप्शन सी तीन। छठा प्रश्न, हरियाणा को कितने विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया है? ऑप्शन ए अठासी, ऑप्शन बी नब्बे, ऑप्शन सी बयानबे, ऑप्शन डी अठहत्तर। उत्तर है ऑप्शन बी नब्बे। सातवां प्रश्न, हरियाणा में कितने विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित हैं? ऑप्शन ए पंद्रह, ऑप्शन बी उन्नीस, ऑप्शन सी सत्रह, ऑप्शन डी इक्कीस। उत्तर ऑप्शन सी सत्रह। प्रश्न आठ, राज्य में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी बारह, ऑप्शन सी नौ, ऑप्शन डी ग्यारह। उत्तर है ऑप्शन ए दस। नौवां प्रश्न, हरियाणा में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में से कितने क्षेत्र अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। उत्तर है ऑप्शन बी दो। प्रश्न संख्या दस, राज्यसभा हेतु हरियाणा राज्य से कितने सदस्य चुने जाते हैं? ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी दो, ऑप्शन डी चार। उत्तर है ऑप्शन ए पाँच। ग्यारहवां प्रश्न, पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? ऑप्शन ए न्यायमूर्ति रामलाल, ऑप्शन बी न्यायमूर्ति सुधीर रंजन दास, ऑप्शन सी न्यायमूर्ति एरिक वेस्टन, ऑप्शन डी न्यायमूर्ति अमरनाथ भंडारी। उत्तर है ऑप्शन ए न्यायमूर्ति रामलाल। प्रश्न बारह, हरियाणा में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में, ऑप्शन बी वर्ष 1977 में, ऑप्शन सी वर्ष 1971 में, ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में। उत्तर ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में। तेरहवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित नहीं है? Option A Baroda, option B Jhajjar, option C Bawal, option D Narnaul. Uttar option D Narnaul. प्रश्न चौदह, प्रशासनिक उद्देश्य से राज्य को कितने भागों में बांटा गया है?
ये प्रश्न हरियाणा लोक सेवा आयोग प्रारंभिक परीक्षा 2012 में भी पूछा गया है। ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर है ऑप्शन सी चार। पंद्रहवां प्रश्न, चौधरी बंसीलाल केंद्र सरकार में किस वर्ष रक्षा मंत्री रहे? ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर, ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर, ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ चौरासी, ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर। उत्तर ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर। सोलहवां प्रश्न, चौधरी देवीलाल कब भारत के उप प्रधानमंत्री बने? ऑप्शन ए वर्ष 1977 से 1978, ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ पचासी, ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ नब्बे, ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बयानवे। उत्तर है ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ नब्बे। सत्रहवां प्रश्न, चौधरी बंसीलाल किस वर्ष केंद्र सरकार में परिवहन मंत्री रहे? ऑप्शन ए वर्ष 1978, ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ नवासी, ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ चौरासी, ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ पचासी। उत्तर ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ चौरासी। अठारहवां प्रश्न, चौधरी बंसीलाल ने केंद्र सरकार में कब रेल मंत्री की भूमिका निभाई? ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ बयानवे, ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ नब्बे, ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ अठासी, ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ पचासी। उत्तर ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ पचासी। उन्नीसवां प्रश्न, वर्ष उन्नीस सौ छियासी में केंद्र सरकार में रक्षा मंत्री निम्न में से कौन थे? Option A Chaudhary Devilal, option B Chaudhary Bansilal, option C Bhajan Lal, option D इनमें से कोई नहीं। उत्तर ऑप्शन सी भजन लाल। पृष्ठ संख्या 208। प्रश्न संख्या 20, हरियाणा की कौन सी लोकसभा सीट सामान्य वर्ग में आती है? A Ambala, B Sirsa, C Mahendragarh, D इनमें से कोई नहीं। उत्तर है सी महेंद्रगढ़। इक्कीसवां प्रश्न, निम्न में से कौन हरियाणा के राज्यपाल नहीं रहे? A Jai Sukhlal, B G D Tapse, C Dhanik Lal Mandal, D Rao Virendra Singh. Uttar D Rao Virendra Singh. बाईसवां प्रश्न, निम्न में से कौन हरियाणा के मुख्यमंत्री नहीं थे? A Bhagwat Dayal Sharma, B Rao Virendra Singh, C Banarsi Das Gupta, D H A Brar. उत्तर है डी एच ए बरार। तेईसवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा गलत है? ए हरियाणा में एक विधानसभा और एक विधान परिषद है। बी हरियाणा में केवल विधानसभा है। सी हरियाणा का विधानमंडल एक सदनीय है। डी हरियाणा में कभी भी विधान परिषद अस्तित्व में नहीं रहा। उत्तर है ऑप्शन ए हरियाणा में एक विधानसभा और एक विधान परिषद है। चौबीसवां प्रश्न, बाबू परमानंद हरियाणा के किस पद पर रहे? ए मुख्यमंत्री, बी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, सी राज्यपाल, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर है सी राज्यपाल। पच्चीसवां प्रश्न, हरियाणा में दूसरी बार कब राष्ट्रपति शासन लगा? ए वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर, बी वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर, सी वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर, डी वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर। उत्तर है डी वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर। प्रश्न 26, हरियाणा में तीसरी बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया? ए वर्ष उन्नीस सौ नवासी, बी वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे, सी वर्ष उन्नीस सौ बयानवे, डी वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे। उत्तर है बी वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे।
सत्ताईसवां प्रश्न, जगन्नाथ पहाड़िया ने हरियाणा के किस पद को सुशोभित किया? ए उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, बी मुख्यमंत्री, सी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, डी राज्यपाल। उत्तर है डी राज्यपाल। अट्ठाईसवां प्रश्न, हरियाणा के दूसरे राज्यपाल कौन थे? Option A B N Chakravarti, option B R S Narula, option C Harcharan Singh Brar, option D S S Sandhawalia. उत्तर है option A B N Chakravarti. उनतीसवां प्रश्न, हरियाणा के दूसरे मुख्यमंत्री थे? A Bansilal, B Banarsi Das Gupta, C Rao Virendra Singh, D Bhajan Lal. उत्तर है ऑप्शन सी राव वीरेंद्र सिंह। प्रश्न तीस, श्री धर्मवीर जो राज्य के पहले राज्यपाल थे का कार्यकाल कितने दिनों का रहा? ए लगभग पाँच महीने, बी लगभग सात महीने, सी लगभग दस महीने, डी एक वर्ष तीन महीने। उत्तर है ऑप्शन ए लगभग पाँच महीने। इकतीसवां प्रश्न, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया गया? ए बाईस मई उन्नीस सौ तिरानवे, बी बाईस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, सी बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, डी बाईस मई उन्नीस सौ चौरानवे। उत्तर है सी बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे। बत्तीसवां प्रश्न, हरियाणा में ग्राम पंचायतों की संख्या कितनी है? ए छः हजार चौहत्तर, बी पाँच हजार नौ सौ तिरासी, सी पाँच हजार छः सौ तिरासी, डी छः हजार तिरासी। उत्तर है ऑप्शन डी छः हजार तिरासी। प्रश्न तैंतीस, वर्तमान में राज्य में पंचायत समितियों की संख्या कितनी है? ए एक सौ इक्कीस, बी एक सौ अठारह, सी एक सौ सोलह, डी एक सौ उन्नीस। उत्तर है डी एक सौ उन्नीस। चौंतीसवां प्रश्न, हरियाणा में कुल कितनी जिला परिषद है? ए अठारह, बी इक्कीस, सी उन्नीस, डी चौबीस। उत्तर है बी इक्कीस। पैंतीसवां प्रश्न, हरियाणा पंचायती राज निर्वाचन नियमावली को कब बनाया गया है? ए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को, बी चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को, सी चौदह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को, डी सोलह फरवरी उन्नीस सौ पचानवे को। उत्तर है बी चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। छत्तीसवां प्रश्न, राज्य के किस जिले में पंचायतों की संख्या सर्वाधिक है? A Yamunanagar, B Ambala, C Karnal, D Bhiwani. उत्तर है डी भिवानी। सैंतीसवां प्रश्न, राज्य में नगर निगम की संख्या कितनी है? ए दो, बी चार, सी एक, डी तीन। उत्तर है सी एक। अड़तीसवां प्रश्न, हरियाणा के किस शहर में नगर निगम गठित है? A Gurgaon, B Faridabad, C Panipat, D Kurukshetra. उत्तर है बी फरीदाबाद। उनचालीसवां प्रश्न, राज्य में नगर पालिका परिषदों की संख्या कितनी है? ए इक्कीस, बी उनतीस, सी छियालीस, डी छत्तीस। उत्तर है ए इक्कीस। प्रश्न चालीस, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन ए, हरियाणा में वर्ष में दो बार तेरह अप्रैल व दो अक्टूबर को ग्राम सभा की बैठक बुलाना अनिवार्य कर दिया गया है। ऑप्शन बी, राज्य में सरपंच की अनुपस्थिति में उप सरपंच उसके कार्यों का निर्वहन करता है। ऑप्शन सी, हरियाणा में सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता है। ऑप्शन डी, हरियाणा में पंचायत क्षेत्र के विभिन्न वार्डों से छह से बारह पंचों का भी निर्वाचन किया जाता है। उत्तर है ऑप्शन बी, राज्य में सरपंच की अनुपस्थिति में उप सरपंच उसके कार्यों का निर्वहन करता है। कथन गलत है। पृष्ठ संख्या 209।
इकतालीसवां प्रश्न, हरियाणा के किस जिले में ग्राम पंचायतों की संख्या सबसे अधिक है? A Ambala, B Yamunanagar, C Bhiwani, D Kurukshetra. उत्तर है ऑप्शन सी भिवानी। बयालीसवां प्रश्न, हरियाणा के किस जिले में ग्राम पंचायतों की संख्या सबसे कम है? Option A Panchkula, option B Faridabad, option C Panipat, option D Rohtak. Uttar option B Faridabad. तिरतालीसवां प्रश्न, सुमेलित कीजिए सूची एक को सूची दो से। सूची एक जिला A Hisar, B Jind, C Sonipat, D Karnal. सूची दो जिला परिषद के सदस्य नंबर एक चौबीस, नंबर दो अट्ठाईस, नंबर तीन बाईस, नंबर चार चौबीस। चार ऑप्शंस दिए गए हैं A B C D. D वाला ऑप्शन सही है इस प्रकार से। सूची एक जिला ए हिसार का सही मिलान है। सूची दो जिला परिषद के सदस्य नंबर दो अट्ठाईस। सूची एक जिला बी जींद का सही मिलान है। सूची दो जिला परिषद के सदस्य नंबर एक चौबीस। सूची एक जिला सी सोनीपत का सही मिलान है। सूची दो जिला परिषद के सदस्य नंबर चार चौबीस। सूची एक जिला डी करनाल का सही मिलान है। सूची दो जिला परिषद के सदस्य नंबर तीन बाईस। चौवालीसवां प्रश्न, सुमेलित कीजिए सूची एक को सूची दो से। सूची एक नगर पालिका एवं परिषद A Mahesh Nagar, B Uchana, C Guhla Cheekar, D Heli Mandal. सूची दो जिले नंबर एक अंबाला, नंबर दो जींद, नंबर तीन कैथल, नंबर चार गुड़गांव। चार ऑप्शंस दिए गए हैं A B C D. D वाला ऑप्शन सही है इस प्रकार से। सूची एक नगर पालिका एवं परिषद ए महेश नगर का सही मिलान है। सूची दो जिले नंबर एक अंबाला से। सूची एक नगर पालिका एवं परिषद बी उचाना का सही मिलान है। सूची दो जिले नंबर दो जींद से। सूची एक नगर पालिका एवं परिषद सी गुहला चीकर का सही मिलान है। सूची दो जिले नंबर तीन कैथल से। सूची एक नगर पालिका एवं परिषद डी हेली मंडल का सही मिलान है। सूची दो जिले नंबर चार गुड़गांव से। पैंतालीसवां प्रश्न, निम्न कथनों पर विचार कर दिए गए विकल्पों की सहायता से सही उत्तर का चयन करें। नंबर एक, हरियाणा में उप सरपंच का पद समाप्त कर दिया गया है। नंबर दो, सरपंचों के निर्धारित सीमा से अधिक नकद रखने पर 21 प्रतिशत की दर से दंडात्मक ब्याज लिया जाएगा। नंबर तीन, सरपंचों और पंचों को अदालती मामलों में टाल मटोल करने पर उन्हें दो वर्षों के लिए निलंबित किया जा सकता है। ऑप्शन ए पहला, दूसरा और तीसरा कथन सही। ऑप्शन बी पहला और दूसरा कथन सही। ऑप्शन सी दूसरा और तीसरा कथन सही। ऑप्शन डी केवल तीसरा कथन सही। उत्तर है ऑप्शन बी पहला और दूसरा कथन सही। छियालीसवां प्रश्न, नगर पालिका समिति के गठन हेतु आवश्यक है। ए वैसे नगर जिनकी जनसंख्या बीस हजार से अधिक नहीं है। बी वैसे नगर जिनकी जनसंख्या तीस हजार से अधिक नहीं है। सी वैसे नगर जिनकी जनसंख्या चालीस हजार से अधिक नहीं है। डी वैसे नगर जिनकी जनसंख्या पचास हजार से अधिक नहीं है।
उत्तर है ऑप्शन डी, वैसे नगर जिनकी जनसंख्या पचास हज़ार से अधिक नहीं है। सैतालीसवां प्रश्न, नगर पालिका परिषद के लिए कितनी जनसंख्या आवश्यक है? ए, पचास हज़ार से तीन लाख, बी, पचास हज़ार से दो लाख, सी, पचास हज़ार से चार लाख, डी, पचास हज़ार से पाँच लाख। उत्तर है ऑप्शन ए, पचास हज़ार से तीन लाख। अड़तालीसवां प्रश्न, नगर निगम के गठन के लिए कितनी जनसंख्या आवश्यक है? ए, दो लाख से अधिक, बी, तीन लाख से अधिक, सी, चार लाख से अधिक, डी, पाँच लाख से अधिक। उत्तर है बी, तीन लाख से अधिक। उनचासवां प्रश्न, खुले में मल त्याग नहीं करने पर हरियाणा के श्रेष्ठ गाँव को कितने रुपए का चौधरी देवीलाल पुरस्कार दिया जाता है? ए, पाँच लाख, बी, सात लाख, सी, दस लाख, डी, बारह लाख। उत्तर है सी, दस लाख। पचासवां प्रश्न, राज्य वित्त आयोग की संस्तुतियों के अनुसार स्टैंप ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन फ़ीस का कितना प्रतिशत भाग पंचायती राज संस्थाओं को दिया जाता है? ए दो प्रतिशत, बी तीन प्रतिशत, सी पाँच प्रतिशत, डी छह प्रतिशत। उत्तर है बी तीन प्रतिशत। इक्यावनवा प्रश्न, फरीदाबाद नगर निगम में कितने वार्ड हैं? ए बीस, बी बाईस, सी पच्चीस, डी अट्ठाईस। उत्तर है सी पच्चीस। बावनवा प्रश्न, संपूर्ण हरियाणा में मनरेगा का विस्तार किया गया है? ये प्रश्न हरियाणा राज्य लोक सेवा आयोग प्रारंभिक परीक्षा 2012 में पूछा गया था। ऑप्शन ए 1 जनवरी 2008, ऑप्शन बी 1 जुलाई 2009, ऑप्शन सी 1 जनवरी 2010, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इस पृष्ठ पर इन सभी प्रश्नों के उत्तर मार्क किए गए हैं जिन्हें प्रश्नों के साथ साथ पढ़ लिया गया है। पृष्ठ संख्या 210।